नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आने वाली महाशिवरात्रि पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान शिव के भक्तों के लिए महाशिवरात्रि का पर्व बेहद ही खास होता है। इस साल 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को महाशिवरात्रि पड़ रही है। महाशिवरात्रि का पावन पर्व हर साल फागुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस रात शिव जी और माता पार्वती जी का विवाह हुआ था और वे दोनों इस रात एक साथ भ्रमण पर निकलते हैं। इस दिन लोग भगवान शिव और माता गौरी को प्रसन्न रखने के लिए व्रत रखते हैं और विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं। इस दिन पूजा में बेलपत्र, भांग, धतूरा, पुष्प, सफ़ेद चंदन, सफ़ेद फूल, गंगा जल इत्यादि शामिल करके भोले शंकर की पूजा करी जाती है। हिंदू धर्म में कुछ ऐसे प्रसाद और भोग बताए गए हैं जिनको अगर शिव जी को अर्पित करें तो उनकी विशेष कृपा हमें प्राप्त हो जाती है। मान्यता के अनुसार इस दिन शिव जी और माता पार्वती जी की पूजा करने से वैवाहिक जीवन की सभी समस्याएं दूर होती हैं। साथ ही जिन लोगों के विवाह में देरी हो रही है या फिर विवाह में कोई अड़चनें आ रही हैं और या जो लोग अपने सच्चे प्रेम को प्राप्त करना चाहते हैं, महाशिवरात्रि के पर्व पर उनके लिए बहुत ही शुभ दिन है कि आप इस दिन कुछ उपायों को सच्चे समर्पण भाव से करें जिससे कि आपकी मनोकामना पूरी हो सके। साथ ही कुछ खास भोग भगवान जी को लगाएं जिनको लगाने से अगर विवाह में अड़चनें आ रही हैं तो वो दूर हो जाती है तथा शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। तो इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि भगवान शिव को कौन से ऐसे भोग लगाएं, साथ ही कौन से ऐसे उपाय करें जिससे कि अगर व्यक्ति के विवाह में कोई अड़चनें आ रही हैं, शीघ्र विवाह नहीं हो रहा है तो वो हो जाए। साथ ही व्यक्ति के जीवन की अन्य परेशानियां भी दूर हो जाएं। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स पे लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि हम इस दिन कौन से उपाय करें। दोस्तों, इस दिन हमको शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। आपकी जो भी इच्छा हो उसको मन में स्मरण करते हुए शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करें। ऐसा करने से आपकी जो भी मनोकामना है, जो भी इच्छा है, वो भगवान अवश्य पूरी करते हैं। महाशिवरात्रि के प्रथम पहर में संकल्प करके दूध से स्नान के बाद ओम ह्रीं ईशानाय नमः का जाप करें। ये जाप करने से व्यक्ति के जीवन में जो आर्थिक संकट है वो दूर होता है।
द्वितीय पहर में दही से स्नान करके ओम ह्रीं अघोराय नमः मंत्र का जाप करें। साथ ही तीसरे पहर में धृत स्नान और मंत्र ओम ह्रीं वामदेवाय नमः का जाप करें। उसके बाद चतुर्थ प्रहर में मधु स्नान और ओम ह्रीं सद्योजाताय नमः मंत्र का जाप करें। इन चारों प्रहरों में मंत्र जाप करने से व्यक्ति के जीवन में जो तनाव चल रहा होता है या उसके जीवन में जो भी आर्थिक संकट आया होता है वो दूर होता है। अगर आपकी इच्छा की पूर्ति नहीं हो रही है, आप उसे पूरा करना चाहते हैं, तो आप अपनी इच्छा को कागज़ पर लिखें। उदाहरण के लिए, अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आपको लिखना है कि मुझे नौकरी मिल गई है और मैं इस नौकरी से बहुत खुश हूँ। इसे लाल पेन से एक कागज़ पर लिखें और उस कागज़ को मोड़कर शिवरात्रि वाले दिन घर से बाहर ज़मीन में दबा दें। साथ ही उस जगह पर एक पौधा लगा दे और रोजाना पानी दे। ऐसा करने से कुछ दिनों के बाद आपको नौकरी मिल जाएगी। इसके अलावा पंचमुखी रुद्राक्ष को पानी से साफ करके सुखा ले। सूखने के बाद इसे अपने बाएं हाथ पे रखें और दाएं हाथ से बंद करके अपनी सारी इच्छाएं बोल दें। साथ ही मन में सोचे कि यह मेरा एक जादुई रुद्राक्ष है जो मेरी सारी इच्छाओं को पूरा करेगा। इसके बाद इसे कहीं सुरक्षित जगह पर रख दें और इसे दिन में एक बार जरूर देखें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। इसके अतिरिक्त एक काली मिर्च और सात काली तिल्ली के दाने हथेली में रख करके मन से कामना करें और शिवलिंग पर चढ़ा दें। ऐसा करने से अगर आपका विवाह नहीं हो रहा है तो वो शीघ्र ही तय हो जाएगा, या फिर कोई अगर विवाह में रुकावटें आती है तो वो नहीं आएंगी। शिवरात्रि के दिन 21 बेलपत्र को लेकर सभी पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिख करके शिवलिंग पर अपनी इच्छा को बोलते हुए चढ़ा दे। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होंगे और आपकी इच्छा को पूरी करेंगे। जो भी आपके मन में मनोकामना है उसको पूरा करेंगे। दोस्तों, यदि विवाह में बाधाएं आ रही हैं तो महाशिवरात्रि के दिन किसी ऐसे मंदिर में जाएं जहां पर शिव पार्वती की प्रतिमाएं एक दूसरे के पास बनी हो। इसके बाद लाल रंग की मौली लेकर शिव जी और माता पार्वती की परिक्रमा करते हुए सात बार मौली से दोनों को बांध दें। यदि परिक्रमा करने के लिए उपयुक्त स्थान ना हो तो एक ही स्थान पर खड़े होकर भी मौली बांध सकते हैं। उसके बाद दोनों की संयुक्त रूप से पूजा अर्चना करें। फिर भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती से मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करें। ऐसा करने से शीघ्र विवाह आपका हो जाएगा। जो भी दिक्कतें विवाह में आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी।
ये उपाय लड़की और लड़का दोनों कर सकते हैं। अगला उपाय मनचाहे जीवन साथी के लिए है। इस उपाय को करने से आपको मनचाहा जीवन साथी मिलता है। महाशिवरात्रि के दिन लाल रंग के वस्त्र पहनकर किसी शिव जी के मंदिर में जाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करें। इसके बाद माता पार्वती को सुहाग की वस्तुएं जैसे कि लाल चूड़ी, लाल चुनरी, मेहंदी, बिंदी, सिंदूर, कुमकुम आदि चीजें अर्पित करें। इसके बाद माता पार्वती से प्रार्थना करें। फिर रामचरितमानस में वर्णित शिव पार्वती विवाह का प्रसंग जरूर पढ़ें। मान्यता है कि विवाह में आने वाली बाधाओं को दूर करने और मनचाहा जीवन साथी प्राप्ति करने के लिए ये पाठ बहुत ही शुभ होता है। इस उपाय को लड़कियां करती हैं। अब उपाय बताते हैं आपको प्रेम विवाह के लिए। अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो महाशिवरात्रि के दिन माता पार्वती के समक्ष रामचरितमानस की इस चौपाई का पाठ करें। रामचरितमानस में ये प्रसंग बालकांड का है, जिसके अनुसार प्रभु श्री राम को देखकर सीता जी उनसे विवाह करने की कामना के लिए इस चौपाई को पढ़ते हुए माँ पार्वती से भगवान राम को वर के रूप में प्राप्त करने की कामना करती हैं। ये चौपाई है। तो भगवान सकल उर्बासी, करहि मोहि रघुबर कै दासी। जेहि के जेहि पर सत्य सनेहु, सो तेहि मिलई न कछु संदेहु। ऐसा करने से आपके प्रेम विवाह में जो भी अड़चनें आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी और आपका प्रेम विवाह आसानी से संपन्न हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थे उपाय जिनको करने से आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। साथ ही अगर आपकी विवाह में कोई बाधाएं आ रही हैं या आपके मनचाहा वर नहीं मिल रहा है, वो सब आपके समस्याएं दूर होंगी। और अब आइए जानते हैं कि भगवान को महाशिवरात्रि के दिन आप कौन सा ऐसा भोग लगाएं जिससे कि भगवान आपकी मनोकामना की पूर्ति करें और अगर विवाह में कोई बाधाएं आ रही हैं वो दूर करें। हिंदू धर्म में कुछ ऐसे प्रसाद और भोग बताए गए हैं जिनको अगर हम भगवान शिव जी को अर्पित करें तो उनकी हमें विशेष कृपा प्राप्त होती है और हमारी मनोकामना की पूर्ति तो होती है, साथ ही अगर विवाह में कोई बाधा आ रही हो, विवाह ना हो रहा हो तो वो भी हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि महाशिवरात्रि पर किन चीज़ों का भोग लगाएं जिससे कि भोलेनाथ प्रसन्न हो। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव को भोग में खीर, हलवा, दही, दूध, सफ़ेद बर्फी, भांग, पंचामृत, शहद, मालपुआ, ठंडाई, लस्सी और सूखा मावा बहुत पसंद है।
ऐसे में महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को आप अगर ये सभी भोग लगा सकते हैं तो इन भोग को लगाने से आपकी शादी की सभी बाधाएं दूर होती हैं और शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ को खीर का भोग लगाने से घर परिवार संकटों से बचा रहता है और परिवार के सदस्यों में प्यार बढ़ता है। साथ ही भगवान शिव की पूजा में खीर शामिल करने से पारिवारिक शांति बनी रहती है और ग्रह कलेश भी नष्ट हो जाते हैं। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को सफेद बर्फी का भोग लगाने से नकारात्मकता दूर होती है और घर में सुख और समृद्धि आती है। इस दिन आप भोलेनाथ को पंचामृत, दूध और दही का भोग भी लगा सकते हैं। ऐसा करने से कुंडली में चंद्रमा मजबूत होता है और व्यक्ति का मानसिक विकास होता है। महाशिवरात्रि के दिन शिव जी को शहद का भोग लगाने से ग्रह शांत होते हैं, ग्रहों की कमजोर स्थिति ठीक होती है और ग्रहों से शुभ परिणाम मिलने लग जाते हैं। इसके अलावा इस दिन सूखे मावे का भोग लगाने से घर की आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और धन लाभ होने लगता है। लस्सी का भोग लगाने से भोले बाबा प्रसन्न होते हैं क्योंकि लस्सी उनके प्रिय भोग में से एक है। ऐसे में महाशिवरात्रि पर भगवान शिव को लस्सी का भोग आप लगा सकते हैं। पूजा पूरी होने के बाद भगवान को भोग लगा करके लस्सी खुद भी ग्रहण करें और लोगों में प्रसाद के रूप में भी बांटें। ऐसा करने से व्यक्ति की मनचाही कामनाएं पूरी होती हैं। महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ को ठंडाई का भोग लगाने की परंपरा बरसों से चली आ रही है। इस दिन ठंडाई में भांग मिलाकर भी बांटी जाती है, जो कि भगवान शिव जी को बेहद पसंद है। मान्यता है कि ठंडाई का भोग लगाने से भोलेनाथ भक्तों के सभी कष्टों को दूर कर देते हैं। साथ ही अगर व्यक्ति के ऊपर कर्जा लदा हुआ है तो वो भी दूर हो जाता है। महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर भगवान शिव को हलवे का भोग जरूर लगाएं। आप कूटू, आटे या फिर सूजी किसी भी चीज का बना हलवा लगा सकते हैं। हलवा का भोग बनाते समय उसमें आप घी और मेवा जरूर डालें। हलवे का भोग लगाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को जल्दी पूरी करते हैं। साथ ही जैसी हलवे में मिठास होती है वैसे ही भक्तों का जीवन भी मिठास से भर देते हैं। भगवान शिव को मालपुआ बेहद पसंद है। ऐसे में महाशिवरात्रि पर शिव जी के पूजन में मालपुए का भोग जरूर लगाएं।
मालपुए का भोग लगाने से अगर आपके विवाह में रुकावटें आ रही हैं या विवाह संपन्न नहीं हो पा रहा है, विवाह तय नहीं होता है, तो वो समस्याएं दूर हो जाती हैं। अगर आप मालपुआ घर पर बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा भांग का पाउडर मिला दें, इससे भोलेनाथ जल्दी प्रसन्न होते हैं। भगवान शिव शंभू को भांग बहुत प्रिय है। महाशिवरात्रि के दिन पूजा में भांग की पत्तियों के अलावा आप अलग-अलग तरीके से भांग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दिन आप भांग के पकौड़े बनाकर भी भगवान को चढ़ा सकते हैं। भांग चढ़ाने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति की सभी इच्छाओं को पूरा करते हैं। दोस्तों, महाशिवरात्रि एक ऐसा पर्व होता है जिसमें महादेव के सभी भक्त उनको खुश करने में जुट जाते हैं। भगवान शिव को खुश करने के लिए उनकी आराधना के साथ-साथ उनको चढ़ाए जाने वाले भोग पर हमें खास ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हमारे द्वारा की गई एक भूल भी भोलेनाथ को नाराज कर सकती है। कई लोग इस बात से अनजान होते हैं कि भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए हम किस चीज़ का भोग लगाएं। तो इस शिवरात्रि आप भी बताए गए भोग में से कोई भी भोग लगा करके भगवान शिव को प्रसन्न करें और उनकी कृपा प्राप्त करें। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।